नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ न्यूज, मैं हनी यादव। तो आइए चलते हैं खबरों की ओर। Bilaspur सरकंडा क्षेत्र में ड्राइवर की फावड़ा डंडे से पीट पीट कर हत्या करने के मामले में मृतक के पिता धनीराम उपाध्याय ने फोन पर गृह मंत्री से न्याय की गुहार लगाई है। धनीराम ने अपराधियों के अवैध मकान पर बुलडोजर चलाने की मांग की है, जिस पर डिप्टी सीएम और गृह मंत्री विजय शर्मा ने पीड़ित परिजनों को अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है। बता दें कि बीते बुधवार को सरकंडा क्षेत्र की खमतराई में मामूली बात पर विवाद हो गया था। घटना में पंकज उपाध्याय और उसके दोस्त कल्लू पर पांच से ज्यादा हमलावरों ने ताबड़तोड़ फावड़ा और डंडे से बरसात किए थे, जिसमें पंकज उपाध्याय की मौत हो गई। वहीं दूसरे घायल युवक का अस्पताल में इलाज चल रहा है। इस वारदात का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया था। मामले में पुलिस ने नाबालिग और महिला समेत छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है।